सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के अमेजिंग वीडियो के अंदर। दोस्तों आज की वीडियो के अंदर हम सीखने वाले हैं कि जो भी हम Stock Market के सिग्नल आपको प्रोवाइड कराते हैं तो उसका ऑर्डर है वो कैसे लगाएं, कैसे हम उसका एग्जीक्यूशन करें और then कैसे हम ऐसे लगा सकते हैं और then कैसे हम उससे अच्छा ज़्यादा प्रॉफिट है वो बना सकते हैं। ठीक है, मैं कुछ यहाँ पे इस सिग्नल को यूज़ करने के थोड़े बहुत रूल भी बता दूंगा इसी वीडियो के अंदर कि आपको क्या चीज़ करनी होती है। ठीक है, तो दोस्तों हम चलते हैं व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर। दोस्तों अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर ज्वाइन नहीं हो उसके अंदर ज्वाइन कर सकते हो, व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर ज्वाइन करना चाहते हो तो फटाफट मैसेज कर दीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा व्हाट्सएप का, आपका टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको क्या करना है, जब भी आप सुबह सुबह उठते हो, ठीक है, प्री ओपनिंग मार्केट के अंदर हम क्या करते हैं, आपको एक वॉच लिस्ट है वो बना देते हैं। ठीक है, जो कि वॉच लिस्ट आपको ये वाली यहाँ पे मिल जाती है, टेलीग्राम के ऊपर भी आपको मिल जाएगी और then WhatsApp group के अंदर भी आपको ये लिस्ट है वो मिल जाती है। ठीक है, आपको क्या करना है, जैसे ये फोर्टी टू थाउजेंड सी ई है, फोर्टी टू थाउजेंड फोर हंड्रेड का सी ई है, ये क्या करना है, आपको क्या करना है, Demat Account के ऊपर आना है। ठीक है, अगर आपका Demat Account नहीं है अभी तक तो आप जाइए नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मिल जाएगा, आप जाके zerodha का या फिर कोई भी ब्रोकरेज का Demat Account है वो बना सकते हैं। जो मैं यूज़ करता हूँ पर्सनली वो मैंने नीचे लिंक दिए हुए हैं। ठीक है, हमें क्या करना है, यहाँ पे आना है अपने डीमैट अकाउंट्स के अंदर। ठीक है, डीमैट अकाउंट्स के अंदर आके वॉच लिस्ट के अंदर ओके करना है। वॉच लिस्ट के अंदर आके हमें क्या करना है, यहाँ पे जो सर्च बॉक्स है उसके ऊपर सर्च करना है। कितने का था पहली वॉच लिस्ट के अंदर हमारा था forty two thousand, forty two thousand three hundred का सी हमें यहाँ पे ऐड कर लेना है। ठीक है, उसके बाद था क्या, फोर हंड्रेड का सी। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, इसकी ये हमारी वॉच लिस्ट है वो ऐड हो गई सी की। मैं ठीक है, एक्सपायरी होने के बाद की वीडियो मैं बना रहा हूँ, ठीक है, कि कैसे ये प्रॉब्लम आपकी सोल्व करी जाए, क्योंकि बहुत सारे दोस्तों को ये डाउट आ रहे थे सर मुझे सिग्नल यूज़ करने नहीं आ रहा है, इसीलिए मैं वीडियो लास्ट में बना रहा हूँ, क्योंकि मार्केट है वो ऑफ हो चुका है। आप देख सकते हो तीन बज के छप्पन मिनट है वो हो रहे हैं यहाँ पे। ओके, तो ये हो गया सी हमने ऐड कर लिया। ठीक है, उसके बाद क्या है, पी ई ऐड करना है। ठीक है, फोर्टी टू थाउजेंड वन हंड्रेड और फोर्टी टू थाउजेंड टू हंड्रेड का पी ई। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, फोर्टी टू थाउजेंड वन हंड्रेड का पी ई के ऊपर ओके करेंगे, जैसे ही ये ऐड हो जाएगा, फिर फोर्टी थाउजेंड टू हंड्रेड का पी यहाँ पे ऐड हो गया। ठीक है, तो जैसे हमने इसके ऊपर ओके किया तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये मेरी वॉच लिस्ट है वो क्रिएट हो चुकी है। ठीक है, हमारी क्या है वॉच लिस्ट है वो यहाँ पे ऐड हो चुकी है। हमें आगे क्या करना होता है, है ना, वॉच लिस्ट तो हमने क्रिएट कर ली, अभी हमें फोकस करना होता है सिंपल सा किस पे, यहाँ पे। ठीक है, जब भी हम व्हाट्सअप के ऊपर आते हैं तो व्हाट्सअप के ऊपर आके आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने आपको कुछ बाय करने के लिए बोला था, कितने पे मैं बताता हूँ आपको। देखिए यहाँ पे आपको फोर थाउजेंड और फोर्टी टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड का सी बाई करना है 110 या फिर 115 के बीच के अंदर, ठीक है। और उसका एसएल कितना होना चाहिए, 20 पॉइंट का ओनली, ठीक है। एसएल 80 पॉइंट्स के यहाँ पे मैंने बोला है, लेकिन यहाँ पे मैंने बताया हुआ है कि आपका एसएल है वो ओनली 20 पॉइंट का रहना चाहिए, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, फटाफट आना है अपने वॉच लिस्ट के अंदर। यहाँ पे सीई है, सीई के ऊपर प्राइस को जैसे प्राइस देखोगे, यहाँ पे प्राइस ओके करोगे ना, इसके ऊपर आपका प्राइस यहाँ पे चलने लग जाएगा, ठीक है, कि कितने का चल रहा है। जैसे आपको यहाँ पे ऊपर दिखने लग जाएगा कितना प्राइस चल रहा है। अगर वो प्राइस 110 या फिर 115 के बीच में चल रहा है तो आपको फटाफट क्या करना है, मार्केट, मार्केट के ऊपर ओके करके देन स्वाइप अप कर देना है लेफ्ट साइड को, राइट साइड को सॉरी, ठीक है। तो जैसे ही आप ऐसे करोगे तो मार्केट प्राइस के ऊपर आपका ऑर्डर है वो एग्जीक्यूशन हो जाएगा। जैसे अगर मैं इसको अभी करूँगा तो मेरा ऑर्डर है वो एग्जीक्यूट नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक। आपको क्या करना है, फटाफट इसको राइट साइड के ओर स्वाइप अप कर देना है तो आपका ऑर्डर है वो लग जाएगा मार्केट प्राइस के ऊपर, ठीक है। ये हो गया पहला। दूसरा रूल, दूसरा रूल क्या होता है, मान लो 110 पे अभी प्राइस है वो नहीं आया है, ठीक है। प्राइस एक सौ, प्राइस चल रहा है 108 के ऊपर, 104 के ऊपर, तो आप क्या करोगे, यहाँ पे इसी प्रीमियम के ऊपर ओके करोगे, बाय नाउ के ऊपर ओके करोगे, तो यहाँ पे लिमिट लिखा हुआ है, आप लिमिट के ऊपर ओके करोगे। लिमिट के ऊपर ओके करने के बाद यहाँ पे आप प्राइस डाल दो, ठीक है। जैसे 110 पे आएगा, ठीक है, 110, देन आपका क्या होगा, आप इसको ऑर्डर पे लगा दीजिए। देन क्या होगा, जब भी प्राइस इस प्राइस, जब भी मार्केट इस प्राइस के ऊपर आएगा, देन आपका ये ऑर्डर है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ आपको करनी है, ओके। उसके बाद एसएल कैसे लगाते हैं, एसएल भी यही है, आपको क्या करना है, जैसे आपने बाय किया था, जो भी आपकी पोजीशन चल रही होगी वो वहाँ पे दिखेगी आपको। जैसे आपने ऑर्डर लगाया था वैसे ही आपको क्या करना है, मार्केट ऑर्डर पे ख़रीदा था आपने, लिमिट लगा सकते हो, यहाँ पे एसएल आ जाता है। आपको फटाफट एसएल के ऊपर ओके करना है। एसएल के ऊपर ओके करने के लिए आपको क्या करना है, एसएल के ऊपर ओके किया, देन यहाँ पे एक ट्रिगर प्राइस डालना है। जैसे हमने 110 खरीदा था, ठीक है, 110 पे हमने खरीदा था, तो 20 पॉइंट का मेरा एसएल तो कितना होगा, 90। 110 से 20 माइनस कर लो तो कितना आएगा वहाँ पे, 90 कर दिया हमने। तो जैसे हमने यहाँ पे कर दिया 91, जैसे मैंने 91 किया, ऐसे ही स्वाइप अप करूँगा तो क्या होगा, मेरा जो एसएल है वो यहाँ पे लग जाएगा। देन मुझे क्या होगा, अगर मार्केट मेरा घूम फिर के 90 के प्राइस के ऊपर आएगा जैसे ही, तो मेरा एसएल है वो हिट हो जाएगा। देन मैं छोटा सा लॉस लेके यहाँ पे मार्केट से निकल जाऊँगा, ठीक है। तो ऐसे करके आपको क्या करना है, इस सिग्नल को यूज़ करना है।
ठीक है, जो भी हम देते हैं क्रिप्टो इसके स्टॉक्स मार्केट के, ठीक है। अगर आप देखोगे तो इसका एंट्री ट्रिगर कितने बजे हुआ है, हमने प्राइस आपको दिया था नौ बज के सत्ताईस मिनट पे, ठीक है, ये कॉल बाय करने के लिए बोला था, और इसका एंट्री ट्रिगर हुआ है कितने बजे, नौ बज के अट्ठाईस मिनट पे, ठीक है। विद इन पाँच से दस मिनट के अंदर देख सकते हो आपने इसका टारगेट है वो हमें दे दिया आराम से, ठीक है। एक सौ दस पे हमने बाय किया था और देन कितने पे गया ये, दो सौ पे गया। कितने मिनट के अंदर, कितने मिनट के अंदर, पाँच से दस मिनट के अंदर इसने दो सौ का हाई है वो लगाया है। आप देख सकते हो यहाँ पे टाइमिंग देख सकते हो, ठीक है। नौ बज के अट्ठाईस मिनट पे मैंने आपको दिया, नौ बज के सत्ताईस मिनट पे मैंने आपको दिया, नौ बज के अट्ठाईस मिनट पे हमारी एंट्री ट्रिगर हुई और आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है, बत्तीस मिनट पे ट्रिगर हुई थी एंट्री और देन देखते ही देखते हमारा कितना नौ बज के फोर्टी थ्री मिनट पे, मतलब दस मिनट के अंदर, पंद्रह मिनट के अंदर हमारा टारगेट है वो आराम से यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे कुछ स्टूडेंट्स हैं, उन्होंने प्रॉफिट बनाया था तो वो मैंने यहाँ पे शेयर किया था, ठीक है। तो आप भी इसी तरह ग्रुप्स को ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। तो ऐसे ही आपको सिग्नल को यूज़ करना है। पहली बात, इसके अंदर रूल क्या क्या है, आपको क्या करना है, एसएल हमेशा लगा के चलना है, ठीक है। मैं अगर बताऊं ना बताऊं, आपका जितना आप रिस्क लेना चाहते हो वो ले सकते हो, लेकिन मिनिमम बीस पॉइंट का एसएल आपका होना चाहिए, ठीक है। आपके फंड के हिसाब से आपका स्टॉप लॉस जितना आप रखना चाहो उतने रख सकते हो, ठीक है। पहली बात। दूसरी बात, वन रेशो वन टारगेट मिलने पे आप रिमेनिंग क्वांटिटी बुक कर सकते हो। जैसे वन रेशो वन आपका टारगेट आ गया, आप क्या करिए, अपने एसएल को ट्रेल कर लीजिए, जहाँ पे नीचे आपने लगाया होगा उसको एंट्री पॉइंट पे लेके आइए, ताकि अगर मार्केट थोड़ा सा रिवर्सल भी आता है देन आप कोस्ट टू कोस्ट है वो निकल जाओगे, ठीक है। तो आप ऐसे करके अपने एसएल को ट्रेल करते हुए चलेंगे, ओके। अगर आपका वन रेशो वन टारगेट आ गया है, या तो आप रिमेनिंग क्वांटिटी बुक कर लो, जो भी आप आज दस लोड से काम कर रहे हो तो उसमें से पाँच लोड बुक कर लो, देन पाँच लोड नेक्स्ट टारगेट के लिए रख सकते हो, ठीक है। जैसे ही एट्टी परसेंट टारगेट आपका कंप्लीट हो जाता है, आपका अमाउंट अगर दिखने लग जाता है कि मुझे फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट या फिर सेवेंटी परसेंट प्रॉफिट ऑलमोस्ट हो चुका है, ठीक है, तो आप क्या करिए, थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी को बुक करते जाइए। देन रिमेनिंग क्वांटिटी जो रहेगी, अगर आप दस लोड के साथ काम करते हो, पाँच लोड आपने वन रेशो वन पे निकाल दिए, ठीक है। जैसे आपका अस्सी परसेंट टारगेट कंप्लीट हो गया, आपने तीन लोट और निकाल दी, आप दो लोट के साथ फिर क्या कर सकते हो, लास्ट टारगेट के लिए बैठ सकते हो, ओके। तो ऐसे करके आपको ट्रेलिंग करते हुए जाना है, देन आपका प्रॉफिट भी बनता रहेगा, देन आपका क्या है, लॉस भी नहीं होगा। इससे क्या होता है कि आपकी जो मार्केट के अंदर जो मूवमेंट आता है ना, तो उसको आप आराम से कैप्चर कर पाओगे, ठीक है। मार्केट का आपको पता ही कैसे चलता है, ऐसे करके ऐसे करके। तो मान लो आपने पाँच लोट यहाँ पे बुक कर लिए, तीन लोट यहाँ पे बुक कर लिए, दो लोट आपने और रखे, तो दो लोट के अंदर अगर मूवमेंट आया तो आप उसको भी बहुत ही अच्छे तरह कैप्चर कर पाओगे मार्केट के मूवमेंट को। तो ऐसे ट्रेलिंग करके आप अच्छा खासा प्रॉफिट है वो गेन कर सकते हो, ठीक है। मिनिमम स्टॉप लॉस आपका बीस पॉइंट का रहेगा, ठीक है। मैक्सिमम टारगेट आपका कितना रहना चाहिए, चालीस पॉइंट का, ओके। जैसे अगर आपको चालीस पॉइंट मिल जाते हैं देन आप मार्केट के अंदर एग्जिट कर सकते हैं या फिर आप नए टारगेट के लिए बैठ सकते हैं। लेकिन जब भी आपका फर्स्ट टारगेट आ चुका है तो आपका लॉस नहीं होना चाहिए, आपको एस एल ट्रेल कर लेना है, वन रेशो वन पे लगा लो या फिर एस एल ट्रेल करते हुए चलिए, ओके। तो ये थी मेरी तरफ से छोटी सी जानकारी। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट कर कर जो बताइएगा। ऐसे ही अमेजिंगदार वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन को ऑन करें। अगर आप टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं हो तो ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम चैनल को, लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो हर एक चीज़ है वो यहाँ पे आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों फटाफट ज्वाइन करिए। अगर आप ट्रेडिंग सीखना चाहते हो तो फटाफट मैसेज करें, लॉजिक के साथ ट्रेडिंग सिखाएंगे आपको। So thank you.